अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ ट्वेल्थ क्लास के उर्दू के कहकशां की किताब से चैप्टर नंबर 18 और चैप्टर नंबर 19। दोनों चैप्टर गज़ल है और इन दोनों चैप्टर को हम लोग आज के इस वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। देखिए चैप्टर नंबर 18 से अब आप लोग का गज़ल स्टार्ट हो रहा है और लगभग चैप्टर नंबर 23 तक आप लोगों को गज़ल ही पढ़ना है। तो इन दोनों गज़ल को मैं एक ही वीडियो में इसलिए कंप्लीट करा रही हूँ क्योंकि इन दोनों गज़ल के लिखने वाले जो मुसन्निफ़ राइटर हैं वो एक ही हैं, असदुल्लाह ख़ां गालिब। असदुल्लाह ख़ां गालिब को शॉर्टकट में बोला जाता है mirza galib, और ये mirza galib के नाम से ही मशहूर हुए थे। तो यही इन दोनों गज़ल को लिखे, इसीलिए मैं इन दोनों गज़ल को एक ही साथ पढ़ा दे रही हूँ एक ही वीडियो में। राइटर के बारे में भी जान लेंगे, उसके साथ साथ पहली गज़ल दूसरी गज़ल दोनों का तशरीह कर दूंगी और आप लोग का टाइम वेस्ट कम होगा और नॉलेज ज़्यादा गेन कर पाएंगे आप लोग। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग mirza galib के बारे में समझेंगे। देखिए mirza galib शेर व शायरी के फील्ड में बहुत ज़्यादा मतलब इनको महारत हासिल थी। ये कोई भी बात भी किया करते थे ना तो शेर व शायरी के अंदाज़ में किया करते थे और यही इनकी सबसे बड़ी खूबी थी। और ये शेर व शायरी के मतलब फील्ड में बहुत ज़्यादा फेमस थे। इन्हीं का एक शेर है कि गंदे लिबास देख कर तू फैसला न कर, ये कौन सा दरख्त है फल बताएगा। ये बोले थे कि किसी भी इंसान की लिबास को देखकर ये फैसला नहीं करना चाहिए कि वो इंसान कैसा होगा। ठीक, वो कौन सा दरख्त है, वो इंसान जो है कौन सा वृक्ष है, ये उसका फल बताएगा, उसकी काबिलियत, उसकी हुनर बताएगी कि वो इंसान कैसा इंसान है। ठीक है, तो ये मतलब बोले थे बात जब ये किसी दावत में गए थे और उसके बाद से वहाँ पर इनको इज़्ज़त नहीं मिली थी, तो ये बात बोले थे। मतलब बहुत ज़्यादा ये फेमस शायर है। तो चलिए इनके बारे में हम लोग समझते हैं। तो देखिए इनका पूरा नाम असदुल्लाह बेग ख़ान था, याद रखिएगा असदुल्लाह बेग ख़ान, या फिर कहीं कहीं ऑप्शन में दे देता है, या यहाँ पर देखिए नोट कर लीजिए, या तो ऑप्शन में दिया रहेगा असदुल्लाह ख़ां गालिब तो असदुल्लाह ख़ां गालिब टिक कर दीजिएगा, नहीं तो ऑप्शन में दिया रहेगा असदुल्लाह बेग ख़ां। क्वेश्चन पूछता है कि mirza galib का पूरा नाम क्या था, तो ऑप्शन में दिया रहेगा असदुल्लाह बेग ख़ां, तो आप लोग ये टिक कर दीजिएगा। अगर असदुल्लाह बेग ख़ां नहीं दिया है तो असदुल्लाह ख़ां गालिब दिया होगा, तो उसको टिक कर दीजिएगा, मतलब दोनों में से कोई एक देगा। ठीक है, और लेकिन इनका पूरा नाम असदुल्लाह बेग ख़ां ही था। ठीक है, अब बात कर लेते हैं इनकी पैदाइश की। तो इनका जन्म हुआ था 27 दिसंबर सत्रह सौ संतानवे ईस्वी को अपनी नानिहाल ना आगरा में। कहाँ पर? आगरा में। सत्रह सौ संतानवे भी याद रखिएगा क्योंकि ये कितना बार पूछा जा चुका है कि mirza galib की पैदाइश कब हुई, और ऑप्शन में दिया रहता है सत्रह सौ संतानवे, या फिर इस तरह से भी पूछा जा चुका है कि mirza galib की पैदाइश कहाँ हुई, तो उनकी नानिहाल आगरा में हुई थी। और इनके वालिद यानी कि इनके पिताजी का नाम था मिर्ज़ा अब्दुल्लाह बेग। ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि mirza galib के वालिद का नाम क्या था, ऑप्शन में दिया रहता है मिर्ज़ा अब्दुल्लाह बेग, तो ये भी याद रखिए। मैं आप लोग को बोल रही हूँ ना कि अगर आप लोग इन दोनों गज़ल को नहीं भी पढ़ेंगे ना तो कोई दिक्कत नहीं है, आप सिर्फ राइटर जो mirza galib है उनके बारे में सारा डिटेल्स जान जाइए, इन दोनों गज़ल को पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। जो भी पूछता है ना राइटर से पूछता है, mirza galib से रिलेटेड पूछेगा। और देखिए सारा क्वेश्चन पूछा जा चुका है, mirza galib का पूरा नाम ये भी पूछा जा चुका है, इनकी पैदाइश कब हुई, कहाँ हुई, ये सारा चीज़ पूछा जा, पूछा जा चुका है और इसीलिए मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट समझते हुए बता रही हूँ, ठीक है। तो इनके पिताजी का क्या नाम था? मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग। और इनकी माँ का नाम था, इनकी वालिदा का नाम था इज़्ज़तुन्निसा बेगम, ये भी पूछा जा चुका है। और इनके चचा का नाम था नसरुल्लाह बेग और इनके नाना का नाम था मिर्ज़ा ग़ुलाम हुसैन ख़ां। ये मेरठ, मेरठ की जो सरकार थी वहाँ के फ़ौजी में से एक थे इनके नाना मिर्ज़ा ग़ुलाम हुसैन ख़ां, याद रखिएगा। लेकिन इनमें से किसी एक का तो नाम आप लोगों को पूछेगा, या तो इनके पिताजी का पूछ सकता है, या तो माताजी का पूछ सकता है, या तो इनके चचा जी का पूछ सकता है। देखिए जब असदुल्ला खां गालिब जो है, mirza galib 5 साल के थे तभी उनके पिता मिर्ज़ा अब्दुल्ला बेग खां की मृत्यु हो गई। तो इनकी जो देख रेख और पालन पोषण का काम किए थे चचा किए थे नसरुल्लाह बेग खां, ठीक है। तो इसीलिए चचा भी इम्पोर्टेंट हो गए, इनका, इनका भी नाम आता है। तो ये सारा चीज़ याद रखिएगा। उसके बाद से 13 बरस की उम्र में उमराव बेगम से शादी हुई mirza galib की और वो दिल्ली चले गए, दिल्ली चले गए और दिल्ली जाने के बाद वहाँ पर ही उनका निवास स्थान बन गया, ज़िंदगी भर वहाँ पर ही रहने चले गए और उसके बाद से वहाँ पर रहने लगे। लेकिन इनकी माली हालत अच्छी नहीं थी, आर्थिक स्थिति आप बोल सकते हैं पैसे की कमी थी, तो इसीलिए ख़ानदानी पेंशन के चक्कर में ये कलकत्ता भी गए थे, कलकत्ता से वापस आए, ठीक है। और उसके बाद से मतलब पेंशन तो मिल गई लेकिन फिर भी प्रॉब्लम्स इनका जो है ना परेशानी बढ़ती ही गई। और उसके बाद से अंत में पेंशन के चक्कर में इनका इंतकाल हो गया 15 फरवरी 1869 ईस्वी को, ठीक है। और असदुल्ला खां गालिब जो है पहले पहल, mirza galib जो है पहले शुरुआत में इनका जो तखल्लुस था वो था असद, याद रखिएगा। तखल्लुस किसे कहते हैं मैं आप लोग को बता चुकी हूँ। शायर जो होता है वो अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो नाम यूज़ करता है उसी को कहते हैं तखल्लुस। तो mirza galib जो है अपने शायरी के लास्ट लाइन में शुरुआत में पहले जो नाम यूज़ करते थे वो था असद, लेकिन बाद में वो अपना तखल्लुस चेंज कर दिए और वो गालिब लगाना शुरू कर दिए, यानी कि वो अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में कौन सा नाम यूज़ करना शुरू कर दिए तो गालिब। तो इनका तखल्लुस क्या हो गया, गालिब। तो इस तरह से भी क्वेश्चन पूछता है कि mirza galib का पहला पहल तखल्लुस क्या था, तो असद। या फिर इस तरह से भी पूछ सकता है कि mirza galib का तखल्लुस क्या है, तो वो होगा गालिब। तो दोनों याद रखिए। शुरुआत में ये पहले असद तखल्लुस रखते थे, फिर बाद में अपना तखल्लुस चेंज कर दिए और गालिब लगाना शुरू कर दिए, ठीक। और ये उर्दू और फ़ारसी दोनों में शेर व शायरी की है, उर्दू फ़ारसी दोनों लैंग्वेज में। ख़ुतूत के दो मजमूए यानी कि ख़त का दो किताब का नाम दिया है आप लोगों के बुक में, पहला है ऊद हिंदी और दूसरा है उर्दू मुअल्ला। ये दोनों ख़त के किताब है जिसको mirza galib ने ही लिखा है। इन दोनों ख़त के किताब को ऊद हिंदी और उर्दू मुअल्ला को किसने लिखा है, mirza galib ने। इसको प्रकाशित किया गया इन दोनों किताब को। लेकिन सुनिए, क्वेश्चन ये ऑब्जेक्टिव में नहीं, ये सब्जेक्टिव में पूछता है कि mirza galib के दो खुतूत के मजमुए का नाम लिखिए।
और आप लोगों को सब्जेक्टिव में ये लिखना होता है। पहला का क्या नाम है, ऊद हिंदी, और दूसरा का नाम है उर्दू मुअल्ला। या फिर इसी को ऑब्जेक्टिव बनाकर भी पूछ सकता है कि mirza galib के ख़त के मजमुआ का नाम क्या है, और ऑप्शन में दोनों में से कोई एक दे दिया रहेगा, ठीक। तो दोनों में से कोई एक टिक दिया रहेगा तो आप लोग टिक कर दीजिएगा, ठीक। तो ये हो गया mirza galib के बारे में कुछ डिटेल्स, जो भी आप लोग के बुक में दिया था डिटेल्स, वो सारा चीज़ मैं आप लोग को बता दी। अब मैं आप लोगों को इन दोनों गज़ल का तशरीह करती हूँ फटाफट वन बाई वन करके, ठीक। तो ये ले ली मैं आप लोगों का बुक, और देखिए पहली गज़ल को सबसे पहले मैं पढ़कर उसका तशरीह करती हूँ, फिर दूस-, दूसरी गज़ल को पढ़ूँगी, ठीक। तो पहली गज़ल के शुरुआत में लिखे हैं mirza galib कि दायम पड़ा हुआ तेरे दर पर नहीं हूँ मैं, खाक ऐसे ज़िंदगी पे के पत्थर नहीं हूँ मैं। यहाँ पर बोल रहे हैं कि मैं दायम मतलब होता है हमेशा, मैं तेरे दर पर, तेरे दरवाज़े पर हमेशा पड़ा हुआ नहीं रह सकता। खाक है ऐसी ज़िंदगी पर कि मैं तुम्हारे दरवाज़े पर इसी तरह पड़ा हुआ रहूँ। मैं कोई पत्थर नहीं हूँ कि पत्थर को जिस तरह पत्थर को ले जाकर दरवाजे पर रख दिया जाता है वो और हमेशा के लिए अगर कोई उसको हटाए नहीं तो वो हमेशा ज़िंदगी भर के लिए मतलब वहीं पर पड़ा रहता है। तो मैं कोई पत्थर नहीं हूँ, मैं इंसान हूँ और इंसान एक जगह कभी भी ज़िंदगी भर हमेशा के लिए खड़ा नहीं रह सकता। तो मैं कोई पत्थर नहीं हूँ कि मैं तुम्हारे दरवाजे पर हमेशा के लिए पड़ा रहूँ। मैं एक इंसान हूँ और इंसान जो है वो गति करते ही रहता है, मूवमेंट उसके अंदर होती ही रहती है। क्यों गर्दिश मुदाम से घबरा ना जाए दिल, इंसान हूँ प्याला व सागर नहीं हूँ मैं। यहाँ पर बोल रहे हैं कि इंसान की ज़िंदगी में मुसीबतें और परेशानियाँ आती ही रहती है, लेकिन उन परेशानियों को देखकर इंसान क्यों नहीं घबराएगा। वही बोल रहे हैं क्यों गर्दिश मुदाम से घबरा ना जाए दिल, इंसान क्यों नहीं घबराएगा परेशानियों को देखकर। बेशक उसका घबराना लाजमी है। मैं कोई प्याला व सागर नहीं हूँ कि मैं परेशानियों को देखकर ना घबराऊँ। मैं एक इंसान हूँ और इंसान को मुसीबतों को और परेशानियों को देखकर घबराना लाजमी है, वो क्यों नहीं घबराएगा। या रब ज़माना मुझको मिटाता है किस लिए, लोहे जहाँ पे हर्फ़ मुकर्रर नहीं हूँ मैं। यहाँ पर बोल रहे हैं या रब या खुदा, ये ज़माना मुझको क्यों मिटाना चाहता है। मैं इस दुनिया में हर्फ़ मुकर्रर नहीं हूँ, यानी कि दो बार लिखा हुआ हर्फ नहीं हूँ। जब दो ठो हर्फ यानी कि दो ठो अक्षर लिख दिया जाता है तो एक को मिटा दिया जाता है एक से काम चलाने के लिए। तो उसी तरह यहाँ पर बोल रहे हैं कि मैं भी इस दुनिया में दो बार लिखा हुआ हर्फ नहीं हूँ, यानी कि मैं दो नहीं हूँ कि एक को मार दो तो एक से काम चल जाएगा। मैं इस दुनिया में एक ही हूँ। तो या खुदा ये दुनिया मुझे क्यों मिटाना चाहती है, किस वास्ते अजीज़ नहीं जानते मुझे, लाल व ज़ुमुर्द व ज़र व गौहर नहीं हूँ मैं। यहाँ पर बोल रहे हैं कि किस वास्ते अजीज़ यानी कि ख़ास लोग मुझे नहीं जानते। हाँ मैं कीमती पत्थर नहीं हूँ, सोना चांदी मोती हीरे जवाहरात में नहीं हूँ, लेकिन इंसान तो हूँ और इंसान दूसरे इंसान से क्यों नहीं बात कर सकता। तो लोग सिर्फ मतलब दूसरे लोगों से जिससे काम है उन्हीं से क्यों बात करते हैं। आखिर मैं भी इंसान हूँ, मुझसे भी बात करना चाहिए। लेकिन मुझसे कोई बात करता ही नहीं है। ख़ास लोग जो मतलब पहले मुझे मुझसे काम था तो मुझसे बात किया करते थे, लेकिन अब मैं मुझसे उनसे कोई काम नहीं है तो मुझसे बात करना तो दूर, मेरे तरफ देखते भी नहीं हैं। ठीक, तो मैं भी तो इंसान हूँ और इंसान दूसरे इंसान से क्यों नहीं बात कर सकता। गालिब वजीफ़ा ख्वार हो दो शाह को दुआ, वह दिन गए जो कहते थे नौकर नहीं हूँ मैं। यहाँ पर देखिए ये लास्ट लाइन है और इसमें अपना तखल्लुस गालिब नाम का यूज़ किए हैं, ठीक है, गालिब तखल्लुस यूज़ किए हैं। तो वही बोल रहे हैं कि गालिब तुम वजीफ़ा ख्वार हो, यानी कि तुम सरकार से पेंशन लेते हो, अब तुम अपने सरकार को यानी कि अपने बादशाह को दुआ दो। वह दिन गए जो कहते थे कि मैं नौकर नहीं हूँ, मैं अपने बलबूते पर कमाता हूँ और खाता हूँ, लेकिन अब तुम सरकार की पेंशन लेते हो तो अब तुम अपने सरकार अपने बादशाह को क्या दो, दुआएं दो। ठीक, तो ये हो गया आप लोगों का लास्ट लाइन और पहली गज़ल कंप्लीट। और अब हम देखते हैं दूसरी गज़ल को। शुरुआत में लिखे हैं असदुल्ला ख़ां गालिब कि सब कहाँ कुछ लाला व गुल में नुमावा नुमाया हो गई, खाक में क्या सूरतें होगी कि पिन्हा हो गई। यहाँ पर बोल रही हैं कि इस दुनिया में बहुत से खूबसूरत खूबसूरत चेहरे थे जो इस मिट्टी में, ज़मीन में मिल गई, यानी कि ज़मीन के अंदर दफन हो गई। बहुत ढेर सारे लोग जो है ना, आप सोचिए ना, जब से दुनिया आबाद हुई है तब से अभी तक कितने करोड़ों लोग की मौत हुई होगी और इस ज़मीन के नीचे वो दफन हुए होंगे। ठीक, तो वही बोल रही हैं, बोल रहे हैं mirza galib की सब कहाँ, मतलब सबका तो मैं ज़िक्र नहीं कर सकता, सबको मैं सबको ज़ाहिर नहीं कर सकता कि कौन कौन से लोग जो हैं वो इस ज़मीन के नीचे दफन हो गए हैं, लेकिन जो लोग ख़ास काम करके गए हैं, अपनी ज़िंदगी में कुछ करके गए हैं, या तो अच्छाई के लिए वो जाने जाएंगे या तो बुराई के लिए जाने जाएंगे, लेकिन वो मतलब इस दुनिया में नाम लिए जाते हैं, भले ही वो अच्छाई के लिए लिए जाएं या फिर बुराई के लिए लिए जाएं, लेकिन उनका चेहरा, उनकी सूरत जो है ना उभर कर सामने आती है, लेकिन सभी चेहरे को ज़ाहिर कर पाना ये मुश्किल काम है। कैद में याकूब ने ली गोना यूसुफ़ की खबर, लेकिन आंखें रोज़ने दीवारें ज़िंदा हो गई। यहाँ पर बोल रहे हैं कि कैद में याकूब ने याकूब ने ली गोना यूसुफ़ की खबर। देखिए याकूब अलैहिस्सलाम जो थे ना वो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वालिद यानी कि पिताजी थे और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे थे। तो जब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जो है कैद में थे तो उनके पिता याकूब अलैहिस्सलाम को कोई ख़बर नहीं थी कि उनका बेटा कहाँ है। ठीक, अभी याकूब यूसुफ़ अलैहिस्सलाम छोटे थे तभी मतलब वो बिछड़ गए अपने पिता याकूब अलैहिस्सलाम से। तो चारों तरफ याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे यूसुफ़ को ढूंढ रहे थे, कोई खबर नहीं थी, लेकिन ऐसा लग रहा था कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जिस कैद खाने में है उस कैद खाने के सुराख से याकूब अलैहिस्सलाम अपने बेटे को देख पा रहे हैं। और यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को भी ऐसा लग रहा था कि मतलब उनके जो पिता हैं याकूब अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम उनके आसपास ही हैं। ठीक, तो वही बात कही गई है। जुए खूं आंखों से बहने दो कि है शाम फ़िराक, मैं यह समझूंगा कि शम दो फ़रोज़ा हो गई। यहाँ पर बोल रहे हैं कि मेरी आंखों से जो खून के आंसू बह रहे हैं इसे बहने दो, क्योंकि ये जुदाई की रात है और मैं समझूंगा कि जो दो शमा है वो रोशन हो गई। मैं चमन में क्या गया गोया दबिस्तान खुल गया, बुलबुले सुनकर मेरे नाले गज़ल ख्वाह हो गई। यहाँ पर बोल रहे हैं mirza galib कि मैं चमन में क्या गया, मेरे दर्द, मेरे गम और मेरे शिकवे सुनकर वहाँ की जो बुलबुलें हैं वो भी मेरे साथ गज़ल गाने लगी और ऐसा लग रहा था कि दबिस्तान यानी कि स्कूल, मस्जिद, मदरसा वगैरह खुल गया। ठीक है, मैं चमन में क्या गया, मेरे शिकवे, मेरे गम को, मेरे दर्द को सुनकर ऐसा लग रहा था कि जो बुलबुले हैं वो भी गज़ल गाने लगी मेरे साथ। मुवहिद है हमारा केश है तर्क रसूम, मिल्लतें जब मिट गई अज्जाए ईमा हो गई। यहाँ पर बोल रहे हैं कि हम मुवहिद हैं यानी कि हम खुदा को एक मानने वाले हैं। हमारा जो धर्म है उसमें जो रस्म होता है उसको मैं छोड़ देता हूँ, उसको मैं नहीं मानता हूँ। ठीक, मैं सिर्फ खुदा को एक मानता हूँ और जो मज़हब से मिट गए हैं वो उनका एक हिस्सा बन चुका है, वो एक अलग हिस्सा बन चुके हैं। रंज से खोगर हुआ इंसान तो मिट जाता है रंज, मुश्किलें मुझ पर पड़ी इतनी की आसान हो गई। यहाँ पर बोल रहे हैं mirza galib कि जब इंसान को रंज यानी कि गम की आदत पड़ जाती है, वो हमेशा दर्द सहता रहता है, दर्द सहने की आदत पड़ जाती है, तो उस इंसान की ज़िंदगी से रंज यानी कि गम मिट जाता है। ऐसा लगता है कि उस, उस मतलब उसको आदत बन जाता है हमेशा के लिए कि मेरी ज़िंदगी में इसी तरह तो गम आता ही रहता है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, इस तरह की बात हो जाती है, मतलब ऐसा लगता है कि उसकी ज़िंदगी से गम मिट गया, लेकिन बात वो नहीं है, उसको दर्द सहने की, गम में रहने की आदत हो गई है। ठीक, और मुश्किलें मुझ पर पड़ी इतनी, और मेरी ज़िंदगी में इतनी ज़्यादा मुश्किलें आई कि मुश्किलें भी आसान लगने लगी। मैं बहुत ज़्यादा परेशानियों और मुश्किलों से लड़ा। अब मेरी ज़िंदगी में परेशानियां नहीं आती है तो मुझे तकलीफ़ होती है कि मेरी ज़िंदगी में मुश्किलें और परेशानियां क्यों नहीं आ रही है। ठीक, यूं ही गर रोता रहा गालिब तो ए अहले जहां देखना इन बस्तियों के तुम के वीरा हो गई। ये लास्ट लाइन है और इसमें तखल्लुस भी यूज़ किए हैं mirza galib, गालिब नाम का तखल्लुस। ठीक, और बोल रहे हैं कि गालिब अगर तुम इसी तरह रोते रहे ना तो देखना ये जो बस्तियां हैं और बस्तियों के जितने भी लोग हैं वो तुम्हें एक ना एक दिन छोड़कर चले जाएंगे, क्योंकि तुम हमेशा इसी तरह रोते रहोगे तो कौन तुम पर विश्वास करेगा। तुम्हारे बस्तियों के लोग बोलेंगे कि तुम हमेशा इसी तरह रोते ही रहता है, तुम्हारे बात पर कोई भी विश्वास ही नहीं करेगा और जितने भी लोग हैं वो तुम्हें छोड़ देंगे और तुम्हारी बस्तियां जो है वो वीरान हो जाएंगी, यानी कि खाली हो जाएंगी। तो ये था आप लोगों का लास्ट लाइन और यहीं पर होती है आप लोगों की दूसरी गज़ल कंप्लीट। तो कोई भी कंफ्यूजन हो इन दोनों गज़ल से रिलेटेड या फिर मुसन्निफ़ से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और उसके बाद से आप लोगों को सबसे ज़्यादा शेयर करना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।